मिठला विश्प विद्यालय के अधीन CM Science College का आर्जभर छात्राबास का पुर्णरिमार कार्ज हुआ प्रारम Power Grid Corporation of India ने अपने Corporate Social Responsibility योजना के तहद शुरू कर दिया है आपको बता दे कि इसी महा विद्यालय के पुर्वर्ती छात्र एभम Power Grid Corporation of India Limited के पुर्व मुख महा प्रवंधक इंदु सेखर जा इसी महा विद्यालय के 172 बैच के छात्र रह चुके है पुर्वर्ती छात्र समान समारों में भाग लेने के लिए इसी महा विद्यालय में आये थे उसी समय इन्होंने मन से कहा था कि आर्जभर छात्र आवास का जिन्नोधार हम अपने विभाग से कराएंगे उसी के तद यह निर्मान का आर्ज प्रारंभ हुआ है वहीं 23 सितंबर 2020 को स्वतंत प्रभार केंद्रिय उर्जा राज मंत्री आर्के सिंग ने इसका ओल्लैन सिलार नयास भी कर चुके है आपको बता दे कि इस आर्जभर छात्र आवास से बिहार के नामचिन राजनेता करपुरी ठाकुर ललित बाबु जैसे राजनेता यहां से इस छात्रावास में रहकर पर चुके है बहुत ऐसे नामचिन है जो अपने बिहार के साथ साथ देश नहीं विदेश में भी पंचम लहरा रहे हैं इस छात्रावास का तो यही इतिहास है साथ करोर तीन लाग की लागत से इसका निर्मान कार्ज होना है इसमें 150 बेट बनेगा यह एक बर्स में यह चात्रावास अत्यादुनिक तरीके से बन कर सुसजित होगा अधिक जानकारी देते हुए CM साइंस के बर्या सिक्षक एवं पुर्व MRC डॉक्टर दिलीप चौधरी ने जानकारी दी दर्भंगा दर्सन न्यूस से मनो ज्जा और बरे-बरे नेता यहां से इस होस्टल मरह के परहाई की राजनिती छेतर में भी उन्होंने अपना पाकर दिया मिधलांचल सहित बिहार में में उनका नाम रौसन रहा पुनर इसका निर्मान काज शुरू हो रहा है क्या कहेंगे आप चंधारी मितला विज्ञान महा विज्ञाले वो न्यू होस्टल था पहले उसका नाम बदल के साइंटिस्ट कर चुकी विज्ञान का वो होस्टल था इसी लिए उसको आर्जभट छात्राबास किया गया यह सही है कि इसमें पूरे नमचीन हमारे महाननेता जो राजनितिक थे उन्हों का विज्ञाले उसमें छात्राबास में रहे हैं लेकिन हम धनबात देते हैं आर्के सिंग जी को आवर गिरिट को और अपने प्रधाना चार्ज को कि जिनके प्रयास से ये मिर्त पड़ा एक संस्था उसको जीवित करने में अपना योगदान दिया और इसका आज प्रतिफल है कि इसमें कम प्रड़ाम हो सका है इसलिए हम पुना एक बार पुर्जा मंत्री स्री आर्के सिंगी के प्रति धनबाद के अप्रित करते हैं ено, यहां के छात्रों को इस छात्रा बार के बनने से क्या फढ़ा होगा इसे लौजों में लोग रहते हैं, कुई बेवत्था नई रहती है किसी तरके से चात्र, हतकते भतकते रहते हैं तो यहां रहेंगे जह जिस तरीके का यह औस्टल बन रहा है तो उसमें काफी सुधाएं छात्रों को मिलेगी उसे पढ़ने में पठन पाथन में उनको सहयोग मिलेगा कि एक अच्छा महल और एक साथ जादी छात्र रहते हैं तो आपस में डिसकसन वगरा भी करता है इसलिए यह बहुत उपयोगी एक हमारे सस्था के लिए है लेकिन बिहार सरकार भी कई होस्टल बनवा रही है अभी बिहार सरकार का भी एक पूजल आया था लेकिन जमीन की अनुप्रुलक्ता के कारण इस विद्याले ने कई जमीन देखाया एक जगह चर्चा भी हुई परन्तु जमीन का हत्रांत्रन नहीं हो सका इसके वज़ा से चात्राओं को सिवधा मिले जो अपने केंपस में रहें और डिसिप्लीन से अंसासित होकर पठन-पठन का काम करें